Hello friends, welcome my YouTube channel. मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है Munna Electrical, इसमें आपका स्वागत है। और आज हम आपको बताएंगे कि जो cable gland होता है उसका क्या काम होता है और कौन सा टाइप का gland जो होता है किस काम में हम लोग यूज करते हैं। मतलब कि आप देख रहे हैं there are five type of cable gland in electrical, मतलब कि पांच टाइप का जो electrical केबल होता है जो हम बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, ठीक है। C W, B W, E one W, A one, A two और PG gland. ये पांच टाइप का जो glands है, इन gland का जो काम हम कहाँ पे यूज करते हैं, सबसे बड़ी बात है ये glands तो है लेकिन कौन सा glands कहाँ यूज किया जाता है। और जो ये मैं जो बताऊंगा वीडियो फ्रेंड्स, इसको मैं स्टैंडर्ड लेवल में बता रहा हूँ, जो कि ये गल्फ में भी आप इसको यही माना जाता है और आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएंगे ये बिल्कुल सेम रूल्स फॉलो किया जाता है। तो चलिए आपको हम दिखाते हैं C W, B W, E one W, A one और A two P G gland क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने फोटो दिख रहा है जिसमें देखिए C W, B W, E one W, A one, A two और PG gland का आपको फोटो दिख रहा है सामने सामने। और यहाँ पे ए आप देख रहे होंगे, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें सारा gland जितना भी आप देख रहे हैं, इस आपको मैं हाईलाइट करके भी एक चीज दिखाऊंगा। जो फ्रेंड्स ये देखिए आपके सामने आप gland दिख रहा है, gland उसमें एक नंबर जो gland है देखिए कि उसका साइज क्या है और दो नंबर gland का साइज क्या है, तीन नंबर और चार नंबर का। तो आपको बता दूं जो एक नंबर में जो gland है इसको हम CW gland कहते हैं और दो नंबर में जो gland है इसको हम BW gland कहते हैं। और ये तीन नंबर में आपको जो gland दिख रहा है तीन नंबर में, ये वाला भी gland आपका CW ही है लेकिन थोड़ा आपको देखने में अलग दिख रहा है। और ये चार नंबर में है, ये है E1W। इसका क्या काम होता है, इस सब का काम हम वन बाई वन करके दिखाते हैं। लेकिन सबसे पहले आप डिफरेंस देख लीजिए कि आखिर आपको पहचानेंगे कैसे कि इन लोगों इस, इस सब में मतलब क्या डिफरेंस है, ठीक है। देखिए आपको फ्रेंड, ये आप जो gland देख रहे हैं एक नंबर में, इसमें और इसमें देखिए क्या डिफरेंस है, आपको हम बता रहे हैं। ये देखिए सबसे बड़ा दिख रहा है और ये देखिए बिल्कुल इससे चार नंबर से छोटा दिख रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये है डबल, डबल कंप्रेसर का और ये है इसमें जो है थ्री कंप्रेसर होता है, ठीक है फ्रेंड। देखिए आप एक यहाँ से ओपन कर सकते हैं, यहाँ से, यहाँ से तीन जगह से ओपन कर सकते हैं। और दो नंबर का gland है जिसको कहते हैं BW, देखिए बिल्कुल बिल्कुल छोटा दिख रहा है, ठीक है फ्रेंड। ये है B W gland. B W gland कभी भी छोटा ही होता है, ठीक है फ्रेंड। और CW देख रहे हैं यहाँ पे, इसको हम दो जगह से ओपन कर सकते हैं। देखिए एक यहाँ से आप ओपन कर लेंगे और एक यहाँ से, डबल कंप्रेसर का gland है। और CW का जो gland होता है इसका काम भी मैं आपको बताऊंगा, अभी आप डिफरेंस देख लीजिए। कभी भी आपको पहचानना हो तो इतना इजी से, जब जो सबसे छोटा दिखेगा वो है BW, उससे जो बड़ा है वो है CW, और उससे भी।
ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो मेरा gland है ये है cw gland, ठीक है। cw gland का आप देख रहे हैं दो टाइप का आप दिख रहा है, एक नंबर और दो नंबर। एक नंबर में आप देख रहे हैं, एक नंबर का देखिए अब बताता हूँ, ये जो दे, आप देख रहे हैं ना, ये एल्युमिनियम का आपको दिख रहा होगा, व्हाइट थोड़ा दिख रहा है तो एल्युमिनियम का है। और दो नंबर का जो gland है ये क्या है, एल्युमिनियम का नहीं, ये कॉपर का है। तो कॉपर का जो gland है वो आप किसी भी बिल्डिंग में, किसी भी होटल में, कितना बड़ा भी टावर हो उसमें आप क्या करेंगे, इसको electrical रूम में यूज कर सकते हैं, आप इसको एस एम डी बी में यूज कर सकते हैं, ठीक है, आपका जो डी बी होगा उसमें यूज कर सकते हैं। लेकिन इसको जो गवर्नमेंट का पावर आता है, जहाँ ट्रांसफार्मर लगा रहता है, वहाँ पे आप सब स्टेशन में इसको यूज नहीं कर सकते हैं। सब स्टेशन में फ्रेंड्स इस gland को यूज किया जाता है। ये जो आपका दिख रहा है ना, जो 630 का केबल होता है ना, उसमें हम यूज करते हैं कौन सा, एल्युमिनियम का जो gland होता है वो। तो आप देख लिए, और इसको आप देख भी रहे हैं, ये cw gland है, आपको मैं बताया था डबल कंप्रेसर का होता है, इसको दो जगह से आप ओपन कर सकते हैं। फिर भी मैं एक आपको हाईलाइट करके आपको मैं दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, एक तो आप यहाँ से ओपन करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, और दूसरा जो आप ओपन करेंगे कि यहाँ से ओपन करेंगे, ठीक है। ये है हमारा cw gland. इसका या इसमें भी सेम ऐसा ही है, ये जो बिल्कुल इसका एक है एल्युमिनियम का, एक है कॉपर का। देखिए इसको भी आप यहाँ से ओपन करेंगे, ये है cw gland. और इसको यूज कहाँ करते हैं हम, आउटडोर। कभी भी आप क्वेश्चन आए तो आप बोल सकते हैं इसको आउटडोर में यूज कर सकते हैं, जैसे पंप रूम, रूफ, इस जगह पे आप यूज कर सकते हैं कौन सा, CW का। कभी कभार इसको हम आप इंडोर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन कभी भी आपको interview वाला क्वेश्चन पूछे तो आप बोल सकते हैं फिर सर ये है आउटडोर के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो बिल्कुल ये क्वेश्चन का आपका आंसर बिल्कुल प्रॉपर होता है, क्योंकि हम इसको ज़्यादातर आउटडोर के लिए ही यूज करते हैं CW friends, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। और इसमें बता दें, देखिए आप एक यहाँ पे प्रोटेक्शन होता है, इसीलिए इसको हम आउटडोर में यूज करते हैं। देखिए इसके अंदर से जब आप इसको टाइट करेंगे ना, बिल्कुल फिट करेंगे तो केबल के पास जाके फिट हो जाता है और यहाँ से हम पानी अंदर नहीं जाता है फ्रेंड, ठीक है। तो ये हो गया cw gland. इसको कहाँ यूज करते हैं, आउटडोर में यूज करते हैं फ्रेंड, ठीक है। और इसका साइज का बात करें तो साइज जो होता है ये आपका स्टार्टिंग जो साइज होता है वो होता है आपका ट्वेंटी से स्टार्ट होता है, और इसको हम कहाँ तक इसको और फिर हम सेवेंटी फाइव तक ये आता है फ्रेंड्स, ओके। देखिए ये CW का ही है फ्रेंड्स, ठीक है। CW में लिख यहाँ पे लिखा भी हुआ है, देखिए CW types brass indoor and outdoor cable gland for use with all type single wire armour. देखिए एस डब्ल्यू ए जो है इसका सिंगल वायर आर्मर का शॉर्ट नाम है S W A. Cable providing, ये देख सकते हैं आगे आप पूरा पढ़ सकते हैं, seal all cable outdoor seal जो लिखा हुआ है, मतलब क्या क्या प्रोवाइड कर रहा है बता रहा है। इसका देखिए फिर सब पार्ट्स का भी नाम आपको बता दें, पार्ट्स का नाम बताते हैं। देखिए इसको हम बोलते हैं रिंग फ्रेंड्स। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल इसको रिंग बोलते हैं, इसको जो हम बोलते हैं ये वाला आप देख रहे हैं, ये वाला, ये वाला, इसको हम बोलते हैं आउटर, ठीक है। ये देखिए ठीक है। और इसको बॉडी gland भी बोलते हैं फ्रेंड्स। ये जो वाला है आउटर बॉडी gland दोनों है, इसको भी हम लोग रिंग, ये है चकनट हो गया हमारा, ये वाला, ये हो गया हमारा रिंग हो गया फ्रेंड्स, ओके। इसको हम जो है ना, इसको हम लोग सील बोलते हैं, केबल सील फ्रेंड्स, ठीक है। और इसको आप नट बोलिए, ये है हो गया आपका नट, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हम आपको नाम बता दिए पार्ट्स का नाम। अब चलिए देखते हैं bw gland का क्या काम होता है और वो कहाँ यूज करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये bw gland है, मैं आपको पहले ही बताया था कि बिल्कुल छोटा होता है, ठीक है फ्रेंड्स। BW जो gland होता है बिल्कुल छोटा होता है, देखने में आप समझ जाएंगे BW। और BW जो gland हो कहाँ यूज करते हैं, तो BW indoor में यूज करते हैं। इंडोर कभी भी याद रखें, इंडोर मतलब इसको कभी आप रूफ में यूज नहीं कर सकते हैं, पंप रूम में कभी यूज नहीं कर सकते। इसको कहाँ यूज करेंगे आप, अपना electrical रूम में, SMDB room में, और आप आपका जो भी है आपका DB है वहाँ यूज कर सकते हैं। किसी भी बिल्डिंग, किसी टावर, किसी होटल में यही रूल्स आता है फ्रेंड, ठीक है। और आप देख रहे हैं यहाँ से मैं थोड़ा हाईलाइट भी करके दिखा रहा हूँ, हाईलाइट हाईलाइट करके मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ से फ्रेंड्स, देखिए मैं यहाँ पे दिखाया हूँ, क्योंकि ये देखिए केबल में ना gland हो गया है, ठीक है। देखिए ये जो वाला जो ये जो पार्ट है ना वही आपको यहाँ दिख रहा है, ये जो नीचे वाला पार्ट है यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है फ्रेंड। और ये जो है आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है फ्रेंड। और इसका और एक फ़ायदा मैं बता दूँ, इसको पहचानने का तरीका ये है, ये जो देख रहे हैं ना यहाँ पे, यहाँ पे ये वाला, ये जो है ये बिल्कुल आपको CW gland में नहीं होता है। इसको जब ओपन करेंगे ना तो इसके अंदर रिंग जो है, रिंग CW में आता है, लेकिन इसको ओपन करेंगे तो BW में नहीं आता है, ठीक है फ्रेंड। तो यह है BW gland. इसको यूज हम कहाँ करेंगे, तो इसका यूज हम करेंगे कभी भी इंडोर। इंडोर मतलब आप अपना SMDB electrical room, चाहे आप चाहें तो अपना DB में भी इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। इसका इसका जो साइज है 75 तक आता है। 75 का मतलब आप 300 केबल में भी इसको आप यूज कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यही नेक्स्ट है BW gland का, इसके भी डिटेल्स आपको हम दिखा रहे हैं कि आप अच्छे से इसको पहचान जाएं, जो भी है जान जाए। यहाँ पे देखिए आपको लिखा भी हुआ है BW gland brush indoor cable gland use with all type single with armour, ठीक है। देख रहे हैं आप SWA, ये सिंगल वायर आर्मर का cable providing mechanical retention and electrical continuity wire. देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पे बिल्कुल है। अब इसका पार्ट्स का भी नाम आपको हम बता रहे हैं फ्रेंड्स, पार्ट्स का नाम भी आप जान लीजिए क्योंकि आपको बहुत काम आएगा, नहीं तो आप interview कभी भी आपको पूछेगा तो हो सकता है आपको प्रॉब्लम हो जाए फ्रेंड, ठीक है। तो देखिए पार्ट्स का नाम आपको यहाँ पे ये देख रहे हैं ना, इसको आप बोलिए चकनट, इसको बोलिए बड़ी गलन, ठीक है फ्रेंड्स, इसको बोलिए नट, आपका काम खलास। तीन नाम बता दिए बस हो गया। ये हो गया चकनट, ये हो गया बॉडी gland, इसको बोल दीजिए नट, ठीक है फ्रेंड। तो ये हो गया आपका BW gland. यूज कहाँ करते हैं, BW यूज करते हैं इंडोर। देखिए नेक्स्ट जो हमारा gland है E1W। मैं बोला था ये थोड़ा देखने में बहुत बड़ा होता है क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पे इसको, तो आप ये देख रहे हैं, ये ये जो आप है ना बिल्कुल आपको मैं पहले बताया था, ये है एल्युमिनियम का, और ये देखिए ये कॉपर का है। तो कॉपर का मैं बताया था आपको कहाँ यूज कर सकते हैं, electrical रूम, SMDB, कहीं भी बिल्डिंग के अंदर। ये जो गवर्नमेंट का जो पावर आता है, जैसे हम लोग दुबई में तो इसको बलदिया का केबल कहते हैं, और, और भी जितना भी कंट्री है आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा, वहाँ का जो भी गवर्नमेंट है वो गवर्नमेंट का पावर जो सब स्टेशन आता है वहाँ पे हम यूज करते हैं ये वाला gland को। इसका जो केबल है वो केबल भी जो फ्रेंड्स आता है ना, वो केबल भी थोड़ा अलग ही आता है, लेकिन वहीं पे हम क्या करते हैं, ये जो gland है एल्युमिनियम का यूज करते हैं और इसको तीन जगह से ओपन आप कर सकते हैं, आपको मैं पहले भी बताया था, ठीक है फ्रेंड। देखिए एक यहाँ से ओपन कर सकते हैं आप, एक यहाँ से ओपन कर सकते हैं, फिर एक यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे देख लीजिए। और इसमें जो है ना फ्रेंड्स, ये E1W कहाँ यूज और किस काम के लिए करते हैं तो बता दूं, इसको Fire rated cable के लिए यूज करते हैं। क्या मैं बताया फ्रेंड्स, Fire rated cable जो LSF Cable होता है ना, उसी में हम यूज करते हैं। कौन सा फ्रेंड्स, LSF। मैं लिख के भी दिखा देता हूँ आपको कि कभी भी आपको भविष्य में प्रॉब्लम ना हो फ्रेंड, ठीक है। देखिए एल और जो ए देखिए एस हो गया और ए हो गया एफ। LSF Cable जो भी आएगा ना उसमें हम कौन सा E1W gland use करेंगे। आप बिल्कुल लिख के रख लीजिए, कोई भी interview पूछे तो उसको बता सकते हैं, ठीक है। ये बिल्कुल सटीक आंसर है और कभी भी भविष्य में इसको आप यूज कर सकते हैं। E1W जो है जितना भी हमारा electrical का gland है सबसे बड़ा ही दिखता है, ठीक है फ्रेंड्स। आप जब हाथ में लेंगे तो इससे बड़ा कोई gland ही नहीं है। CW BW जो बिल्कुल छोटा छोटा दिखता है, BW बिल्कुल छोटा है, उससे बड़ा CW है और इससे बड़ा है E1W, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप समझ गए इसको कहाँ यूज करते हैं, Fire rated cable है, जहाँ पे आपका फायर रेटेड का रिक्वायरमेंट होता है जिस एरिया में, वहाँ पे आप इसको यूज कर सकते हैं। और केबल का नाम क्या है, LSF। LSF जो है वो, वो इस केबल में हम यूज करते हैं, कौन सा, ई। नेक्स्ट वही है फ्रेंड्स, मैं आपको बताया हूँ E1W gland का, थोड़ा इसको डिटेल्स इसमें दिए देखिए, बिल्कुल दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे मतलब एक कहाँ कहाँ से इसको ओपन कर सकते हैं और ये दिया है, फिर यहाँ पे लिखा भी आप पढ़ सकते हैं। E1W types brush indoor outdoor cable gland use with, मैं पढ़ूंगा तो आपका टाइम वेस्ट होगा, ठीक है फ्रेंड्स। बिल्कुल आप अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा पूछ करके। E1W industrial cable glands जो है, ठीक है। इसका पार्ट्स देखिए, देखिए इसको तो मैं आपको पहले बताया था, क्या बताया था आपको, चकनट, आपको याद होगा, ठीक है फ्रेंड्स, चकनट। और ये जो होता है ना फ्रेंड्स, ये वाला, ये वाला जो है बॉडी gland इसको हम कहते हैं, ठीक है। ये वाला जो है बॉडी gland हो गया, और ये आपको मैं चकनट बताया था, ठीक है फ्रेंड्स। और ये वाला जो है इसको हम लोग बोलते हैं फिर सील, ठीक है, इसको हम लोग सील बोलते हैं, केबल सील, ठीक है। और देखिए ये वाला भी केबल, केबल सील हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। और ये जो हो गया आपका नट हो गया, ठीक है। ऐसे ऐसे सारे पार्ट्स का नाम मतलब आप जान जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। इसको सिर्फ ये बोलिए E1W है और Fire rated cable के लिए हम इसको यूज करते हैं, LSF fire rated L, LSF cable के लिए यूज करते हैं। आपका आंसर बिल्कुल डन हो गया फ्रेंड्स। फ्रेंड्स चलिए हम नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट देखते हैं हमारा। देखिए नेक्स्ट हमारा आ गया A1 A2 gland आ गया, A1 A2 gland. A1 और A2 gland का क्या काम होता है और कहाँ यूज किया जाता है ये भी आपको हम बताएंगे। देखिए यहाँ पे दो आप देख रहे होंगे, पहला तो आप देख रहे होंगे कि ये, ये दिख रहा है फ्रेंड्स और दूसरा दिख रहा है ए वाला। तो आपको मैं पहले ही बताया हूँ जो एल्युमिनियम का वो कहाँ यूज कर सकते हैं आप, सब स्टेशन में यूज करते हैं, जहाँ तक जहाँ पे सब स्टेशन के अंदर आपका क्या आता है, ट्रांसफार्मर आता है। और ये जो आप gland देख रहे हैं ये है आ, ये है आपका कॉपर का। कॉपर का कहाँ करते हैं, electrical रूम में। electrical रूम आपको पता ही है, electrical रूम हुआ, एस एम डी हुआ, यहाँ पे आप इसको यूज कर सकते हैं। ये सिर्फ अर्थ वायर के लिए यूज होता है। अर्थ वायर आपको पता है ना, अर्थिंग वायर, अर्थिंग वायर कभी भी सिंगल ही आता है फ्रेंड, सिंगल अर्थिंग वायर आता है और उसी में इसको यूज हम करते हैं। ठीक है फ्रेंड, कभी भी ये याद रखिए क्योंकि आपका जो है कभी भी कंफ्यूजन मतलब बिल्कुल ही ना हो, क्योंकि आप याद नहीं रखेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये कभी भी आपका three core four core cable के लिए यूज हम नहीं कर सकते हैं। इसके आगे वीडियो में भी मैं आपको यूज भी दिखाऊंगा फ्रेंड्स, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैं एक के लिए दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स आप ये देख रहे होंगे ना, ये देखिए यहाँ पे यूज हुआ है। देखिए आप सिंगल केबल आया है ना इसमें, देखिए अर्थिंग का येलो ग्रीन केबल है और देखिए यहाँ पे एक gland लगा हुआ है। ये जो टॉप वाला है ना, यही वाला ऊपर दिख रहा है। ठीक है, मैं थोड़ा gland उल्टा हो गया है मेरा, इसको नेक्स्ट टाइम से मैं ध्यान दूंगा वीडियो में। देखिए और ये है चकनट से इसको टाइट किया गया। ठीक है फ्रेंड्स, और ये कभी भी इसको याद की याद रखिए, A1 और A2 जो gland है इसको हम सिर्फ अर्थिंग के लिए यूज करते हैं। कहाँ, अर्थ वायर के लिए। और इसका साइज मैं बताऊं फ्रेंड्स कि इसका जो साइज है मतलब ये आर्मर का एक कितना आता है, ये Cable Gland का, इसका आता है 50 तक, मतलब पचास फिफ्टी एम एम तक आता है। ये सिक्सटीन और सिक्सटीन से स्टार्ट होता है और 50 तक आता है फ्रेंड। ठीक है, जो 50 का gland होता है वो आता है, जो 50 मतलब ये 50 साइज का gland होता है वो किसके लिए आता है, 630 केबल के लिए। देखिए 630 एम एम का जो केबल है आपका उसको एडजस्ट कर लेता है 50 का gland, तो इसी के लिए मैं बोला ये बिल्कुल लास्ट 50 तक आता है। और 630 का केबल जो है बिल्कुल आपका सब स्टेशन में यूज होगा। तो सब स्टेशन में आपको पता ही है नॉर्मल electrical नहीं काम करता है, उसके लिए स्पेशल सर्टिफिकेट चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या। देखिए नेक्स्ट जो है हमारा है PG gland friend. PG gland आपको पता है जो भी फ्लेक्सिबल केबल होता है उसमें आप यूज कर दीजिए, इसको लगाना और निकालना बिल्कुल इजी होता है। ठीक है फ्रेंड, जो कि बिल्कुल आप देख रहे हैं बिल्कुल इसको आराम से खोल सकते हैं, लगा सकते हैं, कोई भी आम इलेक्ट्रीशियन लगा सकता है। दूसरा मैं जो gland दिखाया हूँ C W, B W, E one W, A one, A two, ये gland मतलब इसके करने के लिए थोड़ा स्पेशल ट्रेनिंग चाहिए, लेकिन इसके लिए बिल्कुल कोई ट्रेनिंग नहीं चाहिए। इसको आप जाइए और फटाफट इसको ओपन कीजिए और लगाइए, बिल्कुल फिट होना चाहिए और कहीं भी लगा दीजिए। ठीक है, तो यह है PG gland, इसको कहाँ फ्लेक्सिबल केबल में यूज करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए एक बार इसका पूरा सबका काम वन बाई वन देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे ये हो गया सी डब्ल्यू फ्रेंड, देखिए ये हो गया C W, C W outdoor, use for outdoor, okay. ये हो गया B W, B W use for indoor. ये हो गया E one E1W इसको करते हैं Fire rated cable, इसको क्या यूज करते हैं Fire rated cable. ये हो गया A1 A2, इसको हम करते हैं सिंगल केबल, जैसे कि अर्थिंग वायर, अर्थिंग के लिए इसको यूज करते हैं। और ये हो गया PG gland, PG gland के यूज करते हैं हम लोग कभी भी फ्लेक्सिबल केबल के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो बिल्कुल क्लियर हो गया। इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, आपको भविष्य में बहुत काम आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और कभी भी interview में पूछे तो उसका फटाफट जवाब दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, और देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल मेरा वीडियो समाप्त हो गया है। Thank you so much. मेरा एक चैनल है फ्रेंड्स Munna Electrical के नाम से, इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, और लाइक और कमेंट अपना करके बताइएगा। मैं भी एक इलेक्ट्रीशियन हूँ और मैं यूएई में अभी जॉब कर रहा हूँ। ठीक है friend, thank you so much.